तो हे एवरीवन, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel Sandhya computer classes. मैं शरण कुमार आप सभी का तहे दिल से आभार व्यक्त करता हूं। मेरे फ्रेंड्स, आज आज से महज आपके सामने एक दिन का समय है, यानी कल के तारीख को आपका पेपर आपकी हाथों में होने वाला है। तो मेरे फ्रेंड्स, आज के ये जो टॉप मोस्ट थर्टी फाइव क्वेश्चन है आपको एग्जाम में काफ़ी हेल्पफुल आपके लिए रहने वाले हैं, क्योंकि ये वही क्वेश्चन है जो बार बार एग्जाम में पूछे जाते हैं। मेरे फ्रेंड्स, इस चैनल के द्वारा जिन्होंने भी सात तारीख के दिन क्लासेस अटेंड की थी उन सभी स्टूडेंट ने हैं जो काफ़ी अच्छे परसेंटेज के साथ अपनी rscit exam को क्लियर किया है। तो I hope आप भी जो हैं इस सेशन के साथ में जुड़ेंगे और आने वाले जितने भी सेशन हैं उन सभी को एंजॉय के साथ में देखेंगे और आप भी हैं जो कल के तारीख की परीक्षा में काफ़ी अच्छे मार्क्स लाने वाले हैं। आपके सामने सबसे पहला क्वेश्चन आप सभी की स्क्रीन पे कि सीडी या डीवीडी पर डेटा जैसे संगीत, फोटो, दस्तावेज आदि लिखने की प्रक्रिया को आमतौर पर क्या कहा जाता है। तो मेरे फ्रेंड्स, अगर आपसे बोले कि सीडी में किसी फाइल को कॉपी करने की जो प्रोसेस होती है वो क्या कहलाती है, तो बर्निंग कहलाती है। सीडी का पूरा नाम आप याद रखना कॉम्पैक्ट डिस्क है, और डीवीडी का डिजिटल वीडियो डिस्क भी होता है, डिजिटल वर्सेटाइल डिस्क भी होता है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर कि किस व्यू की मदद से आप टेक्स्ट या ग्राफिक्स का प्रिंट से पहले अवलोकन कर सकते हैं। तो मेरे फ्रेंड्स, अगर आपको देखना है कि भाई प्रिंट से पहले आपकी प्रिंट कैसा दिखेगा, पेज कैसा दिखेगा, तो वो जो है आप प्रिंट लेआउट में जाके ये सारा काम कर सकते हैं। ऑप्शन बी जो है यहाँ से आपका करेक्ट विकल्प हो जाता है। आगे बढ़ेंगे अति महत्वपूर्ण क्वेश्चन के साथ कि आमतौर पर किस प्रकार के निजी ईमेल खाते का उपयोग आपके कंप्यूटर पर ईमेल को डाउनलोडिंग करने के लिए किया जाता है। आपसे कभी भी पूछे ईमेल को डाउनलोडिंग और वो भी है जो निजी ईमेल खाते के नाम ले, तो फिर आपको पी ओ पी थ्री करना है। और इसकी जगह अगर ऐसा होता है मेरे फ्रेंड्स कि व्यापार सेटिंग में कौन सा इस्तेमाल होता तो माइक्रोसॉफ्ट एक्सचेंज आपको करना होता वहाँ पे। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर कि निम्न में से कौन सा मेलिंग शिष्टाचार के रूप में माना जाता है। तो मेरे फ्रेंड्स जो है मेलिंग शिष्टाचार के रूप में जो जाना जाता है वो संक्षिप्त और उचित विषय, यानी कि ऑप्शन डी जो है आपका बिल्कुल करेक्ट विकल्प माना जाएगा। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। सारे जितने भी क्वेश्चन है आप सभी की एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, तो बिल्कुल आप अवॉइड ना कीजिएगा इन क्वेश्चन को, क्योंकि हूबहू आपको कल के दिन ये क्वेश्चन आपको मिलने वाले हैं। मेरे फ्रेंड्स, आपसे बोला है कि एच टी टी पी एस में एस का मतलब क्या हो सकता है कि आपको एच टी टी पी का पूरा नाम पूछे तो हाइपर टेक्स्ट ट्रांसफर प्रोटोकॉल होता है, और इस एस का मतलब होता है कि सिक्योर, यानी कि ऑप्शन ए। आगे बढ़ते हैं विंडोज टेन में फाइल या फोल्डर को लॉक करने के लिए कौन सी एप्लीकेशन आपकी मदद करती है, तो फोल्डर लॉक ऑप्शन सी बिल्कुल करेक्ट विकल्प माना जाएगा। Windows Defender real time antivirus होता है, और जो कोर्टाना है मेरे फ्रेंड्स ये आपका वॉइस पावर्ड पर्सनल असिस्टेंट होता है। आगे बढ़ते हैं कि प्रेजेंटेशन में विद्यमान सभी स्लाइडों पर एक जैसा प्रदर्शन चाहने के लिए निम्न में से किसका उपयोग किया जाता है। तो अगर आपको सारी की सारी स्लाइड पे एक ही जैसा प्रदर्शन देखना है तो प्रेजेंटेशन डिजाइन टेम्पलेट का इस्तेमाल किया जाता है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की और आप सभी की स्क्रीन पे I hope है जो आप भी क्या करेंगे कि जितने भी क्वेश्चन आपको दिख रहे हैं कमेंट में लिखने की कोशिश करें ताकि आपको भी अपनी तैयारी आंकने का मौका मिल सके। अगला क्वेश्चन कि एक स्लाइड शो में स्लाइड चेंज होने पर डिस्प्ले के लिए अप्लाइड इफेक्ट क्या कहलाता है? तो मेरे फ्रेंड्स ये जो है आपका स्लाइड ट्रांजिशन कहलाता है। ऑप्शन सी जो है आपका बिल्कुल करेक्ट विकल्प माना जाएगा। आगे बढ़ते हैं कि पेस्ट स्पेशल कमांड आपको कॉपी और पेस्ट करने की सुविधा देता है। तो मेरे फ्रेंड्स एक्चुअल फॉर्मूले की बजाय एक फॉर्मूले के वैल्यूज परिणाम के द्वारा आपको देता है, यानी ऑप्शन सी जो है आपका बिल्कुल करेक्ट विकल्प माना जाएगा। आगे बढ़ते हैं कि नेम बॉक्स क्या होता है? तो जो नेम बॉक्स है वो फॉर्मूला बार के बाई और दिखाई देता है, यानी कि ऑप्शन बी जो है आपका बिल्कुल करेक्ट माना जाएगा। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, अति महत्वपूर्ण क्वेश्चन आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, ये Times New Roman, Comic Sans, Calibri, Arial, Century, ये सारी की सारी मेरे फ्रेंड्स क्या है तो फॉन्ट के प्रकार है, जबकि जो कैलिब्री है आपके डिफॉल्ट रूप से मौजूद होती हैं। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर कि इनमें से क्या इस्तेमाल कर आप डॉक्यूमेंट के मोड को पोर्ट्रेट से लैंडस्केप कर सकते हैं। तो भाई आपका जो पेज सेटअप डायलॉग बॉक्स है ऑप्शन सी बिल्कुल करेक्ट विकल्प माना जाएगा। आगे बढ़ते हैं कि बाईं तरफ के किसी अकेले अक्षर को मिटाने के लिए कौन सी कुंजी आपके लिए उपयोगी होती है? तो बाईं तरफ के किसी अकेले अक्षर को मिटाने के लिए बैक स्पेस होगा। अगर यहाँ पे आपको बोलता कि दाईं तरफ के, है ना, तो अगर दाईं तरफ के बोलता तो फिर आपको कौन सा करना होता, डिलीट करना होता। तो इन दोनों क्वेश्चन काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, इनमें से कोई एक आध आपसे पूछा जा सकता है। आगे बढ़ते हैं, काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन कि इनमें से कौन सा फीचर सिलेक्टेड एरिया की फॉर्मेटिंग को हटाता है। तो मेरे फ्रेंड्स अगर आपने कोई एरिया सेलेक्ट किया है और जो भी आपने फॉर्मेटिंग अप्लाई की थी उसको अगर आपको हटाना है तो इनमें से आपको क्लियर फॉर्मेटिंग आपको करना होता है, यानी ऑप्शन बी जो आपको दिख रहा है बिल्कुल करेक्ट विकल्प माना जाएगा। आगे बढ़ते हैं कि निम्न में से कौन सा मोबाइल ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं है। तो मेरे पास जब भी आपको पढ़ाया है टॉपिक वाइज एमसीक्यू भी आपके करवाए थे, तो एंड्रॉयड भी होता है, आईओएस भी होता है, विंडोज़ फोन भी होता है, जो लाइनक्स है ये कंप्यूटर का ऑपरेटिंग सिस्टम होता है। आगे बढ़ता है कि ईपीडीएस का पूरा नाम क्या है। तो ईपीडीएस का पूरा नाम इलेक्ट्रॉनिक पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम, यानी कि ऑप्शन जो आपको दिख रहा है ये यहाँ से आपका करेक्ट है। और ये जो है खाद्य सामग्री की कमी को पूरा करने के लिए आपका एक पोर्टल बनाया गया है। आगे बढ़ते हैं, काफी महत्वपूर्ण क्वेश्चन कि निम्न में से कौन सा ऐप नागरिकों को मुद्दों को हल और समाधान करने के लिए बनाया गया है। तो भाई राजस्थान संपर्क आपका बिल्कुल करेक्ट माना जाएगा। आगे बढ़ते हैं कि हॉट स्पॉट के लिए किस कनेक्टिविटी की आवश्यकता होती है। तो हॉट स्पॉट के लिए वाईफाई की आवश्यकता होगी। और अगर कभी आपसे पूछे कि वाईफाई का पूरा नाम क्या है तो वायरलेस फिडिलिटी होता है। और आपसे पूछे ब्लूटूथ कौन सा नेटवर्क होता है तो पेन प्रकार का नेटवर्क होता है, पर्सनल एरिया नेटवर्क होता है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर कि निम्न में से किसके द्वारा नागरिक जो है राजस्थान संपर्क पर शिकायत दर्ज कर सकता है। तो ये सारे के सारे विकल्प सही माने जाएंगे, है ना। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर कि नागरिक ऑनलाइन माध्यम से विश्वविद्यालय के शुल्क का भुगतान कैसे कर सकते हैं? तो भाई इसमें भी ये सारे के सारे विकल्प सही हैं, आप एक बार खुद भी पढ़ लेना, आपको आसानी से समझ में आ जाएगा। आगे बढ़ते हैं कि राजस्थान जन आधार योजना के संदर्भ में निम्न में से कौन सा कथन सत्य नहीं है? तो नहीं है का मतलब आपके प्रत्येक परिवार के लिए 16 अंक की पहचान संख्या नहीं होती, वो तो मेरे फ्रेंड्स व्यक्तिगत पहचान संख्या होती है, बाकी परिवार की तो 10 अंक ही होती है। इतनी सी बातें आपको क्लियर रखनी है। अगला क्वेश्चन काफी महत्वपूर्ण कि राजस्थान जन आधार योजना के संदर्भ में डीबीटी क्या है? तो मेरे फ्रेंड्स डीबीटी है तो डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर है, यानी कि जो भी सरकार की ओर से आपको लाभ मिलेगा वो डायरेक्टली किसके खाते में आपको देखने को मिलेगा, मुखिया के खाते में आपको देखने को मिलता है। आगे बढ़ते हैं कि क्लाउड स्टोरेज प्लेटफॉर्म के उदाहरण हैं तो गूगल ड्राइव भी होता है, माइक्रोसॉफ्ट वन ड्राइव भी होता है, ड्रॉप बॉक्स भी होता है, तो ऑप्शन डी आपका करेक्ट माना जाएगा। कभी अगर आपसे पूछे कि राजस्थान सरकार का क्लाउड स्टोरेज कौन सा है तो राज ई वॉल्ट होता है। कौन सा होता है? राज ई वॉल्ट होता है। तो ये भी बातें क्लियर रखना क्योंकि काफ़ी बार एग्जाम में पूछा हुआ क्वेश्चन है। आगे बढ़ता है कि जॉब सर्च वेबसाइट का उदाहरण कौन सा है, तो भाई नौकरी डॉट कॉम आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाता है। इसके अलावा अगर monster times job dot com ये दोनों दे तो ये भी सही माने जाएंगे। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर कि रुपए कार्ड क्या है। तो मेरे फ्रेंड्स जो आपका रुपए कार्ड है ये आपका एक घरेलू डेबिट कार्ड होता है, एनपीसीआई द्वारा जारी भी किया गया है और एटीएम और पीओएस, पीओएस का मतलब होता है पॉइंट ऑफ सेल, ये सभी जगह संचालित होता है, स्वीकृत होता है, ऑप्शन डी माना जाएगा। अगला क्वेश्चन काफी महत्वपूर्ण क्वेश्चन कि यूपीआई में पुश टेक्नोलॉजी का उपयोग कब किया जाता है? तो पैसों को भेजने के लिए, ऑप्शन बी जो आपको दिख रहा है ना, पुश का मतलब है धक्का देना, और धक्का देने का मतलब है कि आप क्या करोगे, पैसों को भेज रहे हो। और यूपीआई का अगर पूरा नाम पूछे तो यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस होता है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर कि आईएसपी का पूरा नाम क्या है। मेरे फ्रेंड्स काफी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है और आईएसपी का पूरा नाम इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर आपका पूरा नाम हो जाएगा, ऑप्शन सी। यानी ये क्या होती है, टेलीकॉम कंपनी होती है जो आपको इंटरनेट की सेवाएं प्रदान करती हैं। आगे बढ़ते हैं कि जब एक स्थान से दूसरे स्थान पर डायरेक्टरी, डायरेक्टरी का मतलब होती है कोई फाइल वगैरह है ना, जो आप फोल्डर में रहती है, वो निर्देशिका के अंदर की सभी फाइलों को स्थानांतरित किया जा सकता है। यानी कि जो डायरेक्टरी के अंदर जो सभी फाइलें होती है, है ना, यानी फोल्डर की बात हो रही है कि फोल्डर के अंदर जितनी भी फाइलें हैं क्या उनको स्थानांतरित किया जा सकता है, और उस निर्देशिका के अंदर यानी उस फोल्डर के अंदर की सभी सब फोल्डर भी चले जाते हैं। तो ये दोनों बातें सही है, यानी ए व बी दोनों आपके क्लियर माने जाएंगे। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर कि निम्न में से कौन सा operating system graphical user interface यानी जी यू आई का उदाहरण नहीं है। तो मेरे फ्रेंड्स विंडोज 8.1 भी होता है, मैक ओएस भी होता है, लाइनक्स भी होता है, जबकि यूनिक्स और एम एस डॉस।
ये दोनों नहीं होते। एम एस डॉस का एक क्वेश्चन आपसे और पूछा जाएगा कि निम्न में से कौन सा ऑपरेटिंग सिस्टम मल्टीटास्किंग को लागू नहीं करता, तब भी आपको एम एस डॉस करना होता है। आगे बढ़ते हैं कि डेजी व्हील प्रिंटर का उदाहरण है, तो भाई डेजी व्हील आपका इम्पैक्ट प्रिंटर का एग्जाम्पल होता है। हालांकि कैरेक्टर का होता है डेजी व्हील और डॉट मैट्रिक्स, लेकिन आपको इम्पैक्ट वहाँ पे करना होगा क्योंकि कैरेक्टर ऑप्शन में देता नहीं है। आगे बढ़ते हैं कि निम्न में से कंप्यूटर की विशेषता है, तो विविधता भी होती है, शुद्धता भी होती है, परिश्रमशीलता भी होती है, ऑप्शन डी माना जाएगा। अगर सीमा पूछे तो सोचने की क्षमता कंप्यूटर में नहीं होती, बुद्धि का अभाव होता है और उसका आईक्यू लेवल जीरो होता है। आगे बढ़ते हैं, राष्ट्रीय मतदाता सेवा पोर्टल में इपिक का मतलब क्या है, तो जो आपको फोटो आईडी पहचान पत्र है उसी को मेरे फ्रेंड्स क्या बोला जाता है, इपिक बोला जाता है। ऑप्शन बी आपका करेक्ट माना जाएगा। आगे बढ़ते हैं कि ईपीडीएस के संदर्भ में एमएसपी का पूरा नाम क्या है, तो मेरे फ्रेंड्स एमएसपी का पूरा नाम मिनिमम सपोर्ट प्राइस हो जाएगा। अगर आपसे पूछे एफपीएस का पूरा नाम तो फेयर प्राइस शॉप होता है। बीपीएल का पूछे बिलो पॉवर्टी लाइन, एपीएल पूछे तो अबव पॉवर्टी लाइन। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की एक्सेल 2003 7 10 का एक्सटेंशन नाम क्या है, तो मेरे फ्रेंड्स एक्सेल के अंदर जो तीन का था उसमें एक्स नहीं था, बाकी जो भी है एक्स एल एस एक्स ये बाकी सही है, यानी ऑप्शन ए जो आपको दिख रहा है बिल्कुल करेक्ट विकल्प माना जाएगा। आज का अंतिम क्वेश्चन इस क्लास का, इसके बाद जितने भी आने वाली क्लासेस हैं उन सभी को आपको देखना है। आई होप आपको ये सेशन काफ़ी पसंद आया होगा। मेरे फ्रेंड्स पैंतीस अति महत्वपूर्ण क्वेश्चन थे जो आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे। अगला क्वेश्चन कि निम्न में से साइबर खतरा नहीं है, तो साइबर खतरा कौन सा नहीं होता, तो जो आपको नुकसान नहीं पहुंचाता है, यानी ई कॉमर्स इलेक्ट्रॉनिक कॉमर्स आपको किसी प्रकार का नुकसान नहीं पहुंचाता है। तो मेरे फ्रेंड्स आई होप आपको सेशन काफ़ी पसंद आया होगा। अगर सेशन के साथ में एंजॉय किया तो एक प्यारी सी कमेंट जरूर दे, वीडियो को लाइक जरूर करें और चैनल पर पहली बार विजिट किया चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। अभी के लिए इतना ही, मिलेंगे नेक्स्ट सेशन के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, जय भारत।